हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है इस चैनल पे। आज हम क्लास 12th के chemistry देख रहे हैं। क्लास 12th के chemistry आज देख रहे हैं, जो OBJECTIVE QUESTION है, जिसमें 35 मार्क्स है पूरे और टाइम है मेरा 1 घंटा 30 मिनट। ठीक, तो अब हम क्वेश्चन देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट अब जा रहे हैं उस पर। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हम आ गए। देखिए क्वेश्चन कर रहा है, अतः केंद्रित घनीय एक एक कोशिका में परमाणुओं की संख्या होती है। तो इसका मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, ठीक, 2 हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 2, त्रिविम में वर्ग निबिड़ संकुलन में उपलब्ध स्थान का कितना प्रतिशत घोलों द्वारा घेरा जाता है? तो दूसरा का सही आंसर हो जाएगा मेरा सी, 74%। ठीक, अब हम क्वेश्चन 3 देख रहे हैं। तो 40 ग्राम एन ए ओ एच 2 लीटर जलीय विलयन में उपस्थित है, विलयन की मूल-, मोलरता होगी। तो इसमें विलयन की मोलरता पूछा है, तो ए मेरा सही आंसर हो जाएगा 3 का फर्स्ट ए 0.5। अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 है मेरा, निकेल तथा कॉपर इलेक्ट्रोड वाले सेल का ई एम एफ निकाले। तो 4 का सही आंसर हो जाएगा मेरा, 4 का सही आंसर हो जाएगा मेरा ए, 0.59 वी हो जाएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर देख रहे हैं 5। क्वेश्चन नंबर मेरा है 5। ठीक, तो 5 अब क्वेश्चन नंबर देख रहे हैं, हेबर विधि में प्रयुक्त उत्प्रेरक है। तो 5 का सही आंसर हो जाएगा मेरा, सा-, 5 का सही आंसर हो जाएगा मेरा ए, ठीक, एफ ई। अब हम क्वेश्चन नंबर 6 देख रहे हैं, तो इनमें से लोहा का अयस्क है। तो 6 का मेरा सही आंसर हो जाएगा हेमेटाइट, ऑप्शन नंबर ए मेरा सही है। ठीक, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 7 है, उत्प्रेरक के कारण क्या बदल जाता है? तो 7 का सही आंसर हो जाएगा सी, 7 का सही आंसर हो जाएगा सी, सक्रियण ऊर्जा। अब हम क्वेश्चन नंबर 8 देख रहे हैं। 8 में दिया है, निम्नलिखित में से कौन ताप पर निर्भर नहीं करता है? तो 8 का सही आंसर हो जाएगा मेरा एट का सही आंसर हो जाएगा मेरा बी। ठीक, मोललता पर निर्भर नहीं करता है जी। अब क्वेश्चन नंबर नाइन देखें तो वैद्युत अपघट्य विलयन की मोलर चालकता में वृद्धि होती है। तो नाइन का मेरा सही आंसर हो जाएगा ए, तनुता में वृद्धि होती है। ठीक, अब देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है, एन टू ओ फाइव में नाइट्रोजन का सहसंयोजकता क्या है? तो टेन का मेरा सही आंसर हो जाएगा डी, फोर होता है जी। अब हम क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख रहे हैं, दिया है निम्नलिखित में से कौन सा आयन रंगहीन यौगिक बनाता है? तो ग्यारह का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा मेरा बी। ठीक, उसी तरह से बारह देख रहे हैं, एम के पावर में टू प्लस आयन और जेड बराबर सत्ताईस का चुंबकीय आघूर्ण होता है। तो बारह का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, बारह का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी। ठीक, तेरह देखिए तो प्लस फाइव ऑक्सीकरण अवस्था वाले फास्फोरस के ऑक्सी अम्ल को पहचाने। तो चार गो ऑप्शन मेरा दिया है, इसमें ऑक्सी अम्ल पहचानना है हमें। ठीक, तो तेरह का मेरा सही आंसर हो जाएगा C, H three P O four होता है। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे तो वायु की अधिकता में अयस्क को गलनांक के नीचे गर्म करने की प्रक्रिया को कहते हैं। तो चौदह का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी। ठीक, भर्जन बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख रहे हैं तो निम्नलिखित में कौन सा लिगेंड एक चिलेट बनाता है? तो पंद्रह का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा मेरा बी, ऑक्जेलेट बनाता है जी। क्वेश्चन नंबर अब सोलह देखेंगे तो इसमें बोल रहा है P T N S three के पाव नीचे दिया है three C L two B R और सी एल में हैलाइड आयन की संख्या होगी। तो हैलाइड आयन की संख्या बोल रहा है तो सोलह का मेरा सही आंसर हो जाएगा डी, सोलह का मेरा सही आंसर हो जाएगा डी, वन होता है जी। ठीक, अब सत्रह देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर, तो सत्रह में दिया है Two C H three B R plus two N A से अभिक्रिया करने के लिए बोल रहा है C H three C H three plus two N A B R, यह अभिक्रिया है, मतलब यह कौन सी अभिक्रिया है। चार को मेरा ऑप्शन दे दिया है वन टू थ्री फोर, इसमें बोला है कि यह कौन सी अभिक्रिया है। तो सत्रह का मेरा सही आंसर हो जाएगा, तो सत्रह का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, ठीक, वुर्ट्ज अभिक्रिया है जी। अब क्वेश्चन नंबर अठारह देख रहे हैं, C H three C H two B R plus K O H से एल्कोहल यहाँ बना रहा है, तो इसमें पूछ रहा है यहाँ ए है मतलब ए क्या है, यहाँ बोला है ए क्या है, तो, तो अठारह का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, अठारह के मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, ठीक, C H three C H two O H हो जाता है। अब देखिए उन्नीस का देख रहे हैं तो ब्यूटेन टू ऑल है, तो ब्यूटेन टू ऑल है तो किसमें है, मेरा वन एल्कोहल दिया है, one degree alcohol, two degree alcohol दिया है, थ्री डिग्री, तो इसमें से मेरा सही आंसर हो जाएगा उन्नीस का टू डिग्री हो जाता है जी, ऑप्शन नंबर बीस सही है। अब क्वेश्चन नंबर बीस देख रहे हैं तो बीस में दिया है C two H five O H से अभिक्रिया करने के लिए दिया है और यहाँ ए है, मतलब ए मेरा क्या है, इसका कहने का यह है कि ए क्या है, तो इसका ऑप्शन दिया है चार ठो, तो बीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा सी, बीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा C, C H three C H O हो जाता है, ठीक। आगे देखते हैं इक्कीस का, तो C H three C H O plus two H से दे देगा इतना, तो यहाँ पर भी बोल रहा है कि यहाँ ए है, ठीक, तो इक्कीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा ए, ठीक, ए मेरा सही आंसर है जी, C H three C H two O H हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर हम बाईस देख रहे हैं, बाईस, तो बाईस में बोला है इनमें से कौन धातु का परिशोधन करने की विधि नहीं है, तो बाईस का मेरा सही आंसर हो जाएगा सी, बाईस का मेरा सही आंसर हो जाएगा सी, ठीक, पोलिंग हो जाता है। अब क्वेश्चन नंबर तेईस देख रहे हैं, तो तेईस में मेरा दिया है रेडियोधर्मी विघटन एक उदाहरण है, तो तेईस का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, तेईस का सही आंसर हो जाएगा बी। ठीक, प्रथम कोटि अभिक्रिया का होता है जी। अब चौबीस देख रहे हैं, तो इनमें से कौन प्रतिचुंबकीय प्रकृति का है? तो चौबीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा डी, जेड एन के पावर टू प्लस हो जाता है। ठीक, अब देखिए क्वेश्चन नंबर हम पच्चीस देख रहे हैं। पच्चीस में दिए बोला है संक्रमण तत्व है, तो मेरा चार गो ऑप्शन दे दिया है, चार गो ऑप्शन दे दिया है, एस ब्लॉक तत्व में, पी ब्लॉक तत्व में, डी ब्लॉक तत्व में और ए ब्लॉक तत्व में। ऑप्शन मेरा चार गो है। तो संक्रमण तत्व किसमें होता है? तो संक्रमण तत्व होता है, तो संक्रमण तत्व हो जाएगा जी, ठीक, पी ब्लॉक में हो जाएगा। तो मेरा सही आंसर हो जाएगा बी। ठीक, अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर छब्बीस, तो C S three C S two और आई दिया है प्लस के सी एन दिया है, तो यहाँ बोल रहा है यहाँ ए है, यहाँ ए है, तो छब्बीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा ए, छब्बीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा ए। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देख रहे हैं, तो सत्ताईस में दिया है, बोला है सत्ताईस का, तनु H two S O four की उपस्थिति में प्रोपीन का हाइड्रेशन करने पर प्राप्त होता है। तो मेरा सत्ताईस का सही आंसर हो जाएगा, सत्ताईस का सही आंसर हो जाएगा मेरा सी। ठीक, C H three C H two और ओ एच। अब क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस हम देख रहे हैं, तो अट्ठाईस में बोला है, अट्ठाईस में बोला है कि C two C six H five C H O plus C O N C और एन ए ओ एच से अभिक्रिया करके इतना दे दिया है, तो इसमें बोला है यह अभिक्रिया है, तो ये यह कौन सी अभिक्रिया है? मेरा चार गो ऑप्शन दे दिया है, इसमें बताना है कि यह कौन सी अभिक्रिया है। ठीक, तो अट्ठाईस का मेरा सही आंसर हो जाएगा डी, कैनिजारो अभिक्रिया है जी। अब उन उनतीस देख रहे हैं, तो उनतीस बोल रहा है C H three N H two में नाइट्रोजन परमाणु का संकरण है, तो उनतीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा सी, एस पी थ्री हो जाता है जी। ठीक, एस पी थ्री हो जाएगा। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीस, तीस बोल रहा है, वन डिग्री एसिड एमाइड को किस अभिक्रिया द्वारा एमीन में बदला जा सकता है? तो तीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा ए, तीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा ए, ठीक, हाफमैन ब्रोमाइड हो जाता है जी। अब क्वेश्चन नंबर इकतीस देख रहे हैं, तो नाइट्रस अम्ल के साथ मिथाइल एमीन के अभिक्रिया करने पर कौन सी गैस निकलती है? तो इकतीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, इकतीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, एन टू जी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस देख रहे हैं, तो बत्तीस बोल रहा है कि सुक्रोज के जलीय अपघटन से क्या उत्पाद होता है, क्या उत्पाद बनते हैं? तो मेरा बत्तीस का सही आंसर हो जाएगा कि बत्तीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा डी, ठीक, ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज हो जाता है। अब हम तैतीस क्वेश्चन देख रहे हैं, तो तैतीस बोल रहा है मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में जमा रहता है? तो तैतीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, ठीक, ग्लाइकोजन हो जाता है जी। अब तैतीस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, सॉरी बत्तीस बोल रहा है जी कि सुक्रोज के जलीय अपघटन से क्या उत्पाद बनाते हैं? तो बत्तीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा फोर, डी हो जाता है ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज। अब क्वेश्चन नंबर तैतीस देख रहे हैं, तो तैतीस बोल रहा है मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में जमा होता है? तो तैतीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, तैतीस का मेरा सही हो जाएगा बी, ठीक, ग्लाइकोजन हो जाता है। चौंतीस क्वेश्चन बोल रहा है कि एक दवा जो मलेरिया के इलाज में असरदार है, तो चौंतीस का मेरा सही आंसर हो जाएगा बी, ठीक, क्विनाइट, क्विनाइन हो जाता है जी। अब क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, पैंतीस बोल रहा है बेकेलाइट एक उदाहरण है, मतलब पैंतीस बोल रहा है कि बेकेलाइट का एक उदाहरण है, मेरे चार गो दिया है ऑप्शन, इसमें से बोल रहा है कि बेकेलाइट का उदाहरण है, तो बेकेलाइट का उदाहरण हो जाता है थर्मो सेटिंग प्लास्टिक हो जाएगा जी। तो मेरा सही आंसर हो जाएगा फोर, डी हो जाएगा, ठीक। इसी तरह से वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादातर ज़्यादातर इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। तब तक के लिए थैंक यू. अब अगले वीडियो में मिलते हैं।